साहब के संविधान के तहत जो रिजर्व सीट से जीत कर आते हैं, जब दलितों पर इस तरीके के अत्याचार होते हैं और दलितों पर एट्रोसिटी होती है, और आज दलितों या बहुजन समाज का जो ये अभी आप जो रोस्टर आया है तो वो अभी तक किसी तरीके से बोलने के लिए राजी नहीं है।
ऐसा है, कुछ बातें बोलूँगा तो बहुत लोगों को ख़राब लगेगी, लेकिन बात समझने की है
बोलिए बोलिए, खराब लगने दी।
कि एक बात बताइए, शायद इस पे विवाद भी हो कि बाबा साहब का संविधान, बाबा साहब जो कॉन्स्टिट्यूएंट ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसके चेयरमैन थे और उस ड्राफ्टिंग कमेटी में 292 लोग थे, 296 लोग थे।
जी, 290।
बाबा साहब उसके चेयरमैन थे, डॉक्टर अंबेडकर। तो क्या आप ये कह सकते हैं कि बाबा साहब ने जो मन में आया वो लिखा? ये बाबा साहब के सपनों का संविधान है?
जी।
मैं इससे इतिहास के छात्र होने के नाते मैं थोड़ा सा असहमति रखता हूँ। इसलिए रखता हूँ कि जिनको ये बात समझ में आनी चाहिए, डॉक्टर अंबेडकर का 1943 का भाषण है श्रमिक सम्मेलन में, उनको पढ़ना चाहिए। 296 लोग वहाँ बैठे हुए थे, वो कोई पॉपुलर वोट से चुन के नहीं आए थे। राजे थे, महाराजे थे, तमाम जमींदार थे, नवाब थे। वो तो चाहते थे कि भारत जैसे है, तो वोटिंग राइट भी नहीं देना चाहते थे। आखिर बाबा साहब का ही बनाया हुआ सब कुछ रहता तो बाबा साहब रिजाइन क्यों करते मंत्रालय से? रिजाइन क्यों करते? ये भी सवाल है ना, ये सवाल है।
सोचने वाली बात है।
इसका मतलब ये है, हमारे साथियों को समझना चाहिए कि ये संविधान जो है बाबा साहब ने उसको बहुत ही संघर्ष करके मौलिक अधिकार दिए, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स बनाए, आरक्षण की व्यवस्था की। डॉक्टर अंबेडकर ने खुद लिखा है कि मैं अगर संविधान सभा में आया तो इस वजह से ही आया कि कम से कम अपने शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब के हितों की रक्षा मैं कर सकूं।
जी।
तो इतने सारे जो लोग थे, परस्पर विरोधी विचारधारा के लोग थे उसमें, तो उन लोगों से सामंजस्य बना के उस समय जो Best अवेलेबल हो सकता था डॉक्टर अंबेडकर ने किया। डॉक्टर अंबेडकर तो चाहते थे उनके सपनों का भारत तो ये होता कि यहाँ पृथक निर्वाचन क्षेत्र मिलता। पृथक निर्वाचन क्षेत्र अगर मिल गया रहता, अगर पिछड़ा को पिछड़ा चुनता, Dalit को Dalit चुनता, तो आप क्या समझ रहे हैं? आपकी अगर ये अभी आप उस शिक्षा पे जो हमला कर रहे हैं या सहारनपुर में आपके जो डंडे चल रहे हैं, तो आपकी बाँह नहीं ना, आपकी सरकार उखाड़ देते ना। हमारे नेता क्यों वहाँ चुप रहते हैं? क्योंकि ये पूना पैक्ट का ये आउटकम है कि पूना पैक्ट अगर नहीं हुआ रहता, अभी तो जाते हैं तो सब कुछ सबसे वोट मांगना पड़ता है, तो वहाँ जाते हैं तो ज़मींदार के यहाँ भी बैठ के चिकन बिरयानी खाते हैं।
जी।
हमारे लोग तो अभी गरीब हैं, चिकन बिरयानी नहीं खिलाते होंगे, तो इनको तो सबसे वोट मांगना है। तो जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी से वो चुन कर आते हैं, वहाँ के ज़मींदार, सामंत, सबके सामने उनको जो है गिड़गिड़ाना पड़ता है वोट के लिए और संसाधन के लिए।
जी।
तो जब सबका वोट लेकर आइएगा तो मुंह पे तो दही जमा के बैठना पड़ेगा ना।
मुंह में दही जमा के बैठना पड़ेगा। ये बात आप समझिए कि अगर ये जितने सांसद है कहते हैं मैं बाबा साहब का अनुयायी हूँ, तो मैं ये कहता हूँ कि अगर अपने मौलिक सिद्धांतों से समझौता करना पड़े तो आदमी को राजनीति छोड़ देना चाहिए। वैसे ही डॉक्टर अंबेडकर ने जैसे रिजाइन कर दिया था अपने मंत्रालय से, इसीलिए जो सांसद कहते हैं कि मैं बाबा साहब का मैं समर्थक हूँ और उनकी वजह से हूँ, 4 साल में जितने अत्याचार हुए हैं उनको तो सामूहिक रूप से संसद में इस्तीफा देकर धरना में बैठ जाना चाहिए था। कौन सी ऐसी ताकत है?
लेकिन सर आप लोगों ने या यहाँ की आवाम ने तो उन्होंने उनसे प्रश्न ही नहीं किया ना, क्वेश्चन नहीं किया। जब तक क्वेश्चन नहीं किया तो धरना प्रदर्शन क्यों आपकी बात माने
आपको किसने कहा है क्वेश्चन नहीं किया? आप मेरे वीडियोज उठा के देखिए, हमारे जैसे सैकड़ों एक्टिविस्ट हैं जो सवाल, अच्छा उनको नज़र नहीं आ रहा है कि देश में क्या चल रहा है। जब यहाँ की खबर अमेरिका ऑस्ट्रेलिया में पहुँच रही है तो उनको किस बात के जनप्रतिनिधि और सांसद हैं उनको पता नहीं लग रहा है कि ऊना में क्या हो रहा है, सहारनपुर में क्या हो रहा है, पटना में क्या हो रहा है, दिल्ली में क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है। तो आप कहिए ना कि हम अक्षम हैं और जो व्यवस्था है अक्षम लोगों को ही सांसदी विधायक बनाती है। ये कहने में आपको क्या जाता है कि आप बोलेंगे नहीं, सवाल नहीं उठाएंगे और जब समाज में यहाँ पे आएंगे तो बड़ी बड़ी बातें करेंगे।
जी।
अगर आपके रहते 130 सांसद के रहते अगर अबाध निजीकरण हो रहा है तो ये शर्म की बात है। इसका मतलब है कि हमारे सांसदों ने हमारे हितों के साथ हेराफेरी कर ली है वहाँ पे।
लेकिन सर वो तो कहते हैं कि मेरे को मेरे समाज ने वोट नहीं दिया, अधिकतर लोगों का यही मानना होता है। अगर वोट भी दिया है तो मेरे कहने पे नहीं दिया, और जो वोट दिया वो और लोगों के कहने पे वोट दिया
कौन कहता है? तो जाकर रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी से चुनाव नहीं लड़े ना, वोट दे चाहे नहीं दे। आप किस नाम पे आप लड़ते हैं चुनाव? आप लड़ते हैं आप रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी से ना, तो आप क्यों लड़ते हैं?
जी।
आप जाके जनरल सीट से चुनाव लड़िए। अगर आप रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी से लड़ते हैं तो मैं तो यहाँ तक कहने के लिए तैयार हूँ कि आप पे पार्टी का भी लागू नहीं होता है, क्योंकि आप रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी से जुड़ के आए हैं तो आपका प्राथमिक जिम्मेदारी है कि रिजर्व कैटेगरीज के जो लोग हैं उनके हितों की सुरक्षा करना, ये आपकी प्राथमिक जिम्मेदारी है। लेकिन आपने राजनीति को सेवा नहीं, आपने धंधा बना लिया है। हम रहेंगे एमपी, हम रहेंगे मिनिस्टर, उसके बाद मेरा भाई होगा, उसके बाद मेरा बेटा होगा, उसके बाद मेरी बीवी होगी, उसके बाद मेरे फूफा होंगे, उसके बाद समधी होंगे, तो सब आप ही कर लीजिएगा। तो आपने धंधा बनाया है राजनीति को। कौन कहता है कि एंटी डिफेक्शन लॉ उस पर नहीं, शेड्यूल कास्ट पर नहीं लागू होगा? और मैं इस पर बहस करने के लिए तैयार हूँ।